हलो प्यारे स्टुडेंट कैसे आप लोग उमीद करते हैं कि बिलकुल अच्छे होंगे एक और नए वीडियो में आप लोग को स्वागत करते हैं इस वीडियो में हम उन बच्चों के लिए इंफोर्मेशन लेकर आये हैं जो कलाश 10th मैट्रिक विहार बोट पर इक्षा 2024 में स क्या क्या ची डोकुमेंट लगेगा अगर जो डोकुमेंट लगेगा तो वो कब तक किलियर करके आप लोग को रखना है और कहां आवेदन किया जाएगा ये सारा हम इस वीडियो में जनकारी देने वाले हैं चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लिजेगा बिल आइ मैटरिक बिहार बोड परिक्षा देने के लिए आपका जो फॉर्म फिलप होने जा रहा है जिसमें च्छा परकार के आपका डोकुमेंट चाहिए वो कौन-कून डोकुमेंट है इस सारे वीडियो में हम जनकारी देने वाले हैं तो आपका वो डोकुमेंट है प्यारे बच् कौन-कून से डोकुमेंट है वो हम पूरी तरह से इसमें लेकर आए है पहला कगजात आपका जो है देख लिए आवेदन परपत्र दो प्रती में और दो कोपी मिलेगा आपको कहां से अस्कूल से मिलेगा और ये जो परपत्र जो है इसको कैसे भरेंगे इस पर भी वीडिय आप उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा ठीक है इसको डिस्क्रिप्सण में लिन्ख हम दे दिये हैं यह दो फौर्म मिलेगा प्यारे बच्चे दोनों फौर्म को आपको क्या करना है भरना है और इसके बाद जाई सहे हैं यह फौर्म anecdot ले कर जाना है रंगी पस्वर् photo देखिए इस परकार से इतना side में photo आता है ऐसा photo आपके पास होना चाहिए रंगीन photo होना चाहिए और currently photo होना चाहिए इसलिए अप्डेट photo एकदम आपको रखना जरूरी है प्यारे बच्चे तीसरा document जो आपका सबसे बहतरीन है यार्सका इसमें व olacak की अधहार काड की छाया प्रती यह चाया प्रती का मतलब होता है फोतो कोपी अभा फोतो कोपी अधहार काड का जरूर ले जाना है आपको फॉर्म भरने के लिए जाईएगा तो एकदम अधार काड़ बहुत जरूरी है इसको छोड़ना नहीं है और एक भी आपका अक्छर गलत नहीं होना चाहिए प्यारे बच एकदम सुधरना है उसको कोई हर हाल में चार नमर में आपका डोकुमेंट जो होगा वो पंजियन परपत पंजियन पत्रे की छाया परती यानि जो आपका प्रिंस्पल के दोवारा आस्कूल में दिया जाएगा पंजियन यानि रिजिस्टेशन कार्ड जो किये है वो आपका पंजियन संख्या जो मिलेगा उसका आप का information भी इसी email id पर आपको दिया जाता है तो email id एक दम बना लिजेगा और email id बना येगा तो उसका password आप लोगों को इदम याद रखना है ऐसा नहीं कि password बना के भूल गए प्यारे बच्चे इसके बाद 6 नमर में है आपका document में जाती आवासिय और आए ये जाती बहुत जरू आपक में जाकर परखंड अस्तरिये पर जाकर ततकालिन जाती आवासिय और जाती आवासिय और जाती आवासिय और आवासिय और प्यारे बच्चे उसको निकल वाईए और जो फार ने किल जाए तो इस सारा document आप लेकर जाए वरना अगर जो time से बाहर आप चले गए तो इ वेदन पर पत्रे दो परती में ठीक है इसके बाद है रंगीन पास्वर्ट फोटू दो रंगीन पास्वर्ट फोटू होना चाहिए अधार काट की फोटो कोपी होना चाहिए पंजियन पत्रे की छाया परती होना चाहिए इमेल आईडी जरूर होना चाहिए जाती आवासिय आए अवास्यक यह डौकुमेंट होना चाहिए और इतना के लिना के बाद प्यारे बच्छे आपको कहा जाना यह देखिए आपको इसमें बता देते हैं साब साब कि यह कबसे आपका क्या होने वाला है से देखिए पूरी जनकारी एकदम बेहतरी धंक से आपको मिल रही है मैट्रिक वार्सिक परिक्षा दोहजर पचीस में समलित होने वाले सभी पात्र बिद्यार्थियों यानि पात्रे का मतलब जो परिक्षा देने वाले हैं का आउनलाइन परिक्षा फॉर्म वेवसाइट का नाम है प्यारे बच्चे आपका secondary.bihardboardonline.com के माधियम से दिनांक 27 सितंबर 2024 यानि 27 नौ दोहजर चोविस तक संबंधित विद्यालों के परधाने दोवारा भारा जाएगा ये परधाने अधियापक के दोवारा जो है ना से प्यारे आस्कूल आस्कूल में आपका जो हैसे फॉर्म भारा जागा कब 27 नौ से ठीक है तो आप लोगों को सब रेडी करके रखना है वेगदम जाना है वहाँ और दन दन आप लोगों को फॉर्म भार देना है secondary.biharboardonline.com पर upload कर दिया गया है आप यहां से download नहीं कर सकते हैं जब आप आश्कूल में जाईएगा तो यह registration जो मूल registration card है यह आपका principle आपने से download करके और machine से निकाल के print out करके आपको देगा जिसमें से आपको जो है प्यारे बच्चे वह original copy को रख लेना फोटो copy को वहां चिपका देना है यह था आपका बेहतरीन information और देखिए इसमें आता विद्याले के परधान समीती के उक्त website से परिच्छा form format एवा मूल registration का download करते हुए सम्मादित परिचारतियों को उपलब्ध कराना सुनिक्चित है यानि download करके form जो है इसे वह आपको देगा आश्कूल में वहां पर 5-10 रुपिया में आपको देगा हलाकि आप भी अपने से download कर सकते हैं और उस पर भी बताएंगे हम कि किस परकार से form भरना है आउनलेन परिच्छा form भरने से समधित किसी भी परकार की अगर जो आसुविधा यानि दीकत या समासिया आपके आता है तो बिहार बोड के दुवारा आपका help line number जाली किया गया 0612-2232 ठीक है परिवज़ 0 और 740 इस पर आप संपरक करके सीधे आप बात कर सकते हैं कोई भी किसी भी परकार की आपको दीकत होता है तो यह था आपका बहुत बड़ी update वीडियो को हर एक पाच लोगों आप लोग शेयर करिए उनको विजनकारी दीजिए कोई भी दीकत होतो तो comment box में comment कर हमसे सीधे आप पोच सकते हैं तुरंत उसका reply देने का परियास करेंगे अब हम जो है इसे आपका description में link दे दिया है आपका किस का तो form किस परकार से भरना है यानि form किस परकार से भरना है कहां कहां क्या भरना है एक जलक उसको आप जरूर देख लिएगा उस वीडियो को नहीं तो और उसमें आपको प्यारे बच्चे सबसे बड़ी बात है कि अगर जो उसमें जैसे aim है aim से सुरू है या तो aim A लिखे है और एक जगहर जो B हो गया तो ये वाला जो अगर जो गलती आप की है भाई साहब तो ये गलती आपको अभी तो नहीं एहसास होगा जब जॉब के लिए जब कोईलिफाई होई है गया आप और वहाँ जब हरिफिकेशन होगा डोकुमेंट और एक अच्छर भी अगर जो आपका गलती निकल गया तो सीधे कॉलर पकड़के आपको वहाँ से बाहर निकल दिया जाएगा उस समय आपका बहुत दिकत होने वाला है तो ये था प्यारे बच्चे आपका इन्फोर्मेशन की किस परकार से फॉर्म में कौन-कौन से डोकुमेंट लगेंगे और कब से शुरू होगा वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कर देजीगा चैनल पर नहीं होगे तो सब्सक्राइब कर देजीगा और वीडियो को फट फट दोस्तों में सेर कर दे आच्छे कौन्टेंट के लिए सार्विगान कलासे साब का वीडियो हमेशा बनाते रहता है चली प्यारे बचे जैहिन जै भारत